चलिए स्टूडेंट्स, अब हम शब्दार्थ देखेंगे। लक्ष्मी इस पाठ के जो शब्दार्थ हैं वह देखेंगे। बथान, जिसका अर्थ है पालतू गाय बैल के रहने का स्थान, जहाँ पर पालतू जो गाय बैल या पशु होते हैं उन्हें रखने का जो जगह होती है उसे बथान कहते हैं। मवेशी कृषि कार्य में उपयुक्त तथा दुधारू पशु, दूध देने वाले पशु और जैसे बैल वगैरह जो काम खेती में काम आते हैं उन्हें मवेशी कहते हैं। दर्रा मतलब अनाज के अंश, अनाज के जो टूटे हुए अंश रहते हैं, जैसे धान वगैरह निकालने के बाद चावल की टुकड़ियाँ हैं, गेहूँ साफ़ करने के बाद गेहूँ के जो टुकड़े हैं, तो उन्हें दर्रा कहते हैं। हौका दीर्घ निश्वास मतलब बहुत लंबी सांस लेना, उसे हौका कहते हैं। पुआल धान के सूखे डंठल जिनमें से दाने निकाल दिए गए हों। पुआल मतलब वो सूखी हुई जो घास होती है ना, चावल निकालने, चावल धान में से निकाल लिया जाता है और उसके बाद जो वो घास बचती है ना सूखी हुई, उसे पुआल कहते हैं। खली तेल निकल जाने के बाद तिलहन का बचा हुआ हिस्सा जो मवेशी खाते हैं। अब खली क्या होता है, जैसे जिस भी बीज में से तेल निकाल लिया जाता है, जैसे तिल हो गया, मूंगफली हुआ, करडई हो गया, इनके बीजों में से जब तेल निकाल लिया जाता है तो जो बचा हुआ अवशेष रहता है उसे खली कहते हैं। कांजी हाउस सरकारी मवेशी खाना जिसमें लावारिस पशु बंद करके रखे जाते हैं। अब ये कांजी हाउस क्या होता है, सरकार की तरफ से एक मवेशी खाना जहाँ पर पशु रखे जाते हैं, ऐसा एक बड़ा सा जगह होती है जहाँ पर ऐसे पशु जो लावारिस घूमते रहते हैं उन्हें बंद करके रखा जाता है, तो वह कांजी हाउस कहलाता है। यहाँ पर कुछ मुहावरे दिए हैं, देखिए। मुँह मारना, मुँह मारना मतलब जल्दी जल्दी खाना। जैसे उदाहरण के रूप में मैं आपको वाक्य समझा देती हूँ कि लक्ष्मी ने जैसे ही चारा देखा वह मुँह मारने लगी। गला भर आना, भाव विवल होना, आवाज़ भर आना। लक्ष्मी के घाव देखकर जो करामत अली थी उसका गला भर आया। कोरा जवाब देना, साफ मना करना। करामत अली ने गाय उस आदमी को बेचने के लिए बिल्कुल साफ मना कर दिया, यानी उसने कोरा जवाब यही दिया कि उसे ये गाय नहीं बेचनी है। तैश में आना, आवेश में आना। रहमान जो था उसने तैश में आकर क्या किया, लक्ष्मी के पीठ पर डंडे बरसाए। ये ऐसे वाक्य हैं जो सिर्फ मैंने आपको अर्थ के साथ में समझाए हैं, जिससे मुहावरे आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ जाएंगे। अगले कुछ वीडियोस में मैं आपको अलग से मुहावरे, उनके अर्थ और उनके वाक्य में प्रयोग करके आपको बताऊंगी। अभी आप केवल ये मुहावरे समझ लीजिए।
अब देखिए, हम लक्ष्मी इस जो लक्ष्मी इस जो कहा, ये जो कहानी है उसके पाठ के जो स्वाध्याय हैं या प्रश्नोत्तर हैं वह हम यहाँ पे देखेंगे। मैंने आपको यहाँ पर दिए हुए हैं और यह प्रश्नोत्तर देने का एक ही मैंने आपको बताया कि मतलब है कि आप इस तरह से इतनी स्वच्छता से और नीट एंड क्लीन तरीके से अपनी नोटबुक में भी लिखिए, ताकि आप जब पेपर लिखेंगे तब उस समय आपको भी अच्छा लगेगा कि हमें इस तरह से लिखने से इसका हमें आगे चलकर मतलब पेपर जो चेक करने वाले होते हैं उनके लिए बहुत फ़ायदा होता है कि पेपर नीट एंड क्लीन है और अच्छा पेपर लिखा हुआ होता है तो जो भी पेपर चेक करते हैं तो उन, उनका भी मन काफ़ी लगता है और उन्हें अच्छी तरह पढ़ना भी अच्छा लगता है। तो चलिए हम ये प्रश्नोत्तर देखते हैं। पहला प्रश्न है, सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। इसमें पहला है संजाल पूर्ण कीजिए। देखिए मैंने पहले आपको प्रश्न एक लिख कर बताया है, मार के कारण लक्ष्मी के व्यवहार में आया परिवर्तन, और ठीक नीचे मैंने आपको उत्तर के रूप में उसे पूरा लिखकर बताया है। जैसे मार के कारण लक्ष्मी के व्यवहार में आया परिवर्तन, तो उसमें मैंने आपको जो कारण है वो बताए हुए हैं। देखिए क्या-क्या उसके व्यवहार में किस तरह से परिवर्तन आया। पहला तो वह बड़ी भयभीत और घबराई थी। फिर जो भी उसके पास जाता उसे सिर हिलाकर मारने का प्रयास करती। फिर उछल कूद रही थी। जब उसे मारा मारा गया था ना, उसके बाद उसके व्यवहार में क्या परिवर्तन आया कि किसी को भी देखकर वह उछल कूद कर रही थी। फिर गले की रस्सी तोड़कर खूंटे से आज़ाद होने का प्रयास करती और वह इतनी घबरा गई थी कि घबरा घबराहट की वजह से उसे ऐसा लग रहा था कि मैं कब गले की रस्सी तोड़ूं और यहाँ से भाग जाऊँ या आज़ाद हो जाऊँ। तो यह है पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न देखिए, उचित घटनाक्रम लगाकर वाक्य फिर से लिखिए। यहाँ पर हमें ना चार वाक्य दिए गए हैं, अब उन्हें हमें घटनाक्रम से लगाना है, मतलब हमको सीक्वेंस में लगाना है, एक सीक्वेंस में कि जिस तरह से हमने अभी जो कहानी पढ़ी उसके सीक्वेंस से, उसके घटनाक्रम से हमें उसे लगाना है। तो पहले हम प्रश्न के वाक्य देख लेते हैं। पहला है, उसके गले में रस्सी थी। दूसरा है, रहमान बड़ा मूर्ख है। तीसरा है, वह लक्ष्मी को सड़क पर ले आया। और चौथा है, उसने तुम्हें बड़ी बेदर्दी से पीटा है। तो ये चार वाक्य हमें दिए हैं। अब हमें उत्तर में उसे सीक्वेंस से लगाना है। तो उसमें उत्तर में पहला वाक्य आएगा, उसने तुम्हें बेदर्दी से पीटा है। दूसरा, रहमान बड़ा मूर्ख है। तीसरा, उसके गले में रस्सी थी। चौथा, वह लक्ष्मी को सड़क पर ले आया। तो इस तरह से सीक्वेंस में चार वाक्य हम लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए प्रश्न तीसरा, प्रश्न तीसरा भी मैंने प्रश्न दिया हुआ है। देखिए, ज्ञान सिंह का पशु प्रेम दर्शाने वाली बातें। तो इसमें हमें चार जो है बातें लिखनी हैं। ज्ञान सिंह का पशु प्रेम दर्शाने वाली चार बातें लिखनी हैं। तो ब्लॉक्स में फ़र्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ यानी पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा मैंने लिख दिए हैं और उसी, उन्हीं बातों को मैंने एक्सप्लेन किया है नीचे उत्तर के रूप में। देखिए, पहला है ज्ञान सिंह को पशु प्रेम के बारे में क्या क्या बातें थी, तो उसमें पहला उसे मवेशी पालने का शौक़ था। मतलब जो भी गाय वगैरह है, ऐसे पशु पालने का, भैंस है, उन्हें पालने का उसे शौक़ था। दूसरा है उसके दरवाजे पर गाय या भैंस बंधी रहती। तीसरा है तीन साल पहले उसने एक अधेड़ उम्र की गाय खरीदी थी। और चौथा है परेशानी में भी वह उसे न बेचकर अपने मित्र करामत अली को दे देता है। तो ये चार बातें हैं जो उसका पशु प्रेम हमें दर्शाती हैं। अब देखिए प्रश्न चौथा, गलत वाक्य सही करके लिखिए। इसमें पहला वाक्य जो हमको दिया है प्रश्न के रूप में वो हम पहले देखेंगे। करामत अली पिछले चार सालों से गाय की सेवा करता चला आ रहा था। तो उसको उत्तर के रूप में हम वाक्य सही करके कैसे लिखेंगे? अभी हमने पाठ में क्या पढ़ा कि करामत अली कितने साल से गाय की सेवा कर रहा था? एक साल से। इसलिए हम वाक्य लिखते समय उसे लिखेंगे, करामत अली पिछले एक साल से गाय की सेवा करता चला आ रहा था। तो चार सालों की जगह एक साल आएगा, ठीक है। दूसरा, करामत अली को लक्ष्मी की पीठ पर रोगन लगाने के बाद इत्मीनान हुआ। तो अभी उसका उत्तर हम इस तरह से लिखेंगे क्योंकि हमने स्टोरी में पढ़ा है, कहानी में हमने पढ़ा है कि उसने लगा तो दिया था रोगन, लेकिन फिर भी उसको इत्मीनान नहीं हुआ था। तो उस वाक्य को हम ठीक करते हुए लिखेंगे, करामत अली को लक्ष्मी की पीठ पर रोगन लगाने के बाद भी इत्मीनान नहीं हुआ। यह हुआ उत्तर, ठीक है। अब हम प्रश्न पाँच देखेंगे। प्रश्न पाँच है, निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर वर्णन कीजिए। अभी हमको प्रश्न में दिया है करामत अली की गाय, उसके इस मुद्दे पर हमें चार बातें बतानी हैं। तो पहली बात बतानी है कि नाम, दूसरी उम्र, तीसरी नस्ल और चौथी स्थिति। तो हम ये चार बातों के आधार पर उनका उस लक्ष्मी का वर्णन करेंगे। तो ये करामत अली की गाय थी, तो उसका नाम क्या था? लक्ष्मी। उम्र अधेड़ उम्र थी। नस्ल क्या थी? कौन सी गाय थी? जर्सी गाय थी, इसलिए यहाँ पर आप जर्सी लिखेंगे। चौथी स्थिति, इसकी अब स्थिति क्या थी? तो अब वह बूढ़ी हो चुकी है, इसलिए दूध नहीं देती, ये उसकी स्थिति हो गई है।
अब हम प्रश्न छठवां देखेंगे, कारण लिखिए। यहाँ पर हमें कारण लिखिए में पहला प्रश्न दिया है, करामत अली लक्ष्मी के लिए सानी तैयार करने लगा। अब इसका हमें कारण लिखना है, क्यों तैयार करने लगा वह सानी? तो उसका उत्तर हम लिखेंगे, सुबह से रमजानी या रहमान में से किसी ने भी लक्ष्मी को अभी तक चारा नहीं दिया था। वह भूखी थी, इसलिए करामत अली लक्ष्मी के लिए सानी तैयार करने लगा। हमें पता था ना, पता है स्टोरी में हमने, कहानी में हमने देखा कि वो भूखी रहती है सुबह तक। करामत अली जब अपने काम से वापस आता है, देखता है कि रमजानी या रहमान में से किसी ने भी उसे चारा नहीं दिया है, इसलिए वो क्या करता है, फिर लक्ष्मी के लिए सानी तैयार करने लगता है। दूसरा है, रमजानी ने करामत अली को रोगन दिया। अब ये इसमें हम उत्तर लिखेंगे, रमजानी ने करामत अली को रोगन क्यों दिया? तो रहमान ने लक्ष्मी की पीठ पर डंडे से मारा था, जिससे उसकी पीठ पर चोट आई थी। रहमान ने क्या किया था, लक्ष्मी की पीठ पर डंडे बरसा दिए थे, है ना, और इसीलिए उसको चोट, पीठ पर जब चोट आई थी तब रमजानी ने फिर करामत अली को रोगन दिया था कि उसकी पीठ पर लगा दो, और अब रहमान को अपनी गलती का एहसास हो चुका है, यह कहते हुए उसने रोगन दिया था। यह हमने कहानी में पढ़ा है। अब प्रश्न तीसरा है, रहमान ने लक्ष्मी को इलाके से बाहर छोड़ दिया। रहमान ने लक्ष्मी को इलाके से बाहर छोड़ा था, यह हमने कहानी में पढ़ा है। तो क्यों छोड़ा था? तो उत्तर में हम लिखेंगे, रहमान ने सोचा लक्ष्मी नाले के आसपास लगी हुई घास या दूब जो है वो खाकर पेट भर लेगी, इसलिए उसने उसे इलाके से बाहर छोड़ा था। अब चौथा प्रश्न देखेंगे, करामत अली ने लक्ष्मी को गौशाला में भर्ती किया। उसने क्या किया था, हमें पता है कि आखिर में करामत अली क्या करता है, लक्ष्मी को गौशाला में भर्ती करता है। तो क्यों करता है? तो उत्तर हम लिखेंगे, करामत अली पैसों की परेशानी के कारण लक्ष्मी के चारे का प्रबंध नहीं कर पा रहा था। वह लक्ष्मी को यूँ भूखी रहते नहीं देख सकता था, इसीलिए उसने लक्ष्मी को गौशाला में भर्ती किया। तो ये हमारे प्रश्न छः के चौथा प्रश्न और उत्तर हमने देखा। अब हम प्रश्न सातवां देखेंगे। प्रश्न सातवां है, हिंदी मराठी में समुच्चारित शब्दों के भिन्न अर्थ लिखिए। तो यहाँ पर ना हमें कुछ शब्द दिए हैं, तो उससे उसके जो अर्थ हैं हमें हिंदी और मराठी में स्पष्ट करके बताने हैं। तो उसमें पहला शब्द हमें दिया है पीठ। अब पीठ जो है उसे मराठी और हिंदी में क्या कहते हैं हमें बताना है। तो पहले हमने हिंदी में स्पष्टीकरण दिया है कि पीठ मतलब शरीर का भाग है हिंदी में, और पीठ मतलब आटा है मराठी में। आटे को क्या बोलते हैं मराठी में? पीठ। ये उसका मराठी अर्थ है। दूसरा है खाना। खाना अभी हम उसे हिंदी में भोजन कहते हैं और मराठी में दराज। खाना मतलब दराज, मतलब जो शेल्फ होते हैं वो। अब तीसरा है चारा। चारा है, इसे हिंदी में उपाय कहते हैं और मराठी में चारा मतलब जानवरों को खिलाई जाने वाली सामग्री, जिसे हम सानी कहा है इसमें, वही चारा मतलब मराठी में होता है। अब चौथा है कल। कल हिंदी में यहाँ पर है बीता हुआ अथवा आने वाला समय, जिसे हम कल कहते हैं, और मराठी में इसका अर्थ है प्रवृत्ति। और पांचवा शब्द है खत। तो हिंदी में खत यानी पत्र होता है और मराठी में खत मतलब खाद होती है जो हम पौधों में डालते हैं। ठीक है। अब एक प्रश्न है यहाँ अभिव्यक्ति का, जिसे हम देखेंगे। प्रश्न है, यदि आप करामत अली की जगह होते तो इस संदर्भ में अपने विचार लिखिए। अगर हम करामत अली की जगह होते तो हम क्या करते LAXMI के लिए, तो इसके बारे में हमें अपने विचार लिखना है। तो उत्तर है यहाँ पे, यदि मैं करामत अली की जगह होता या होती तो मैं वही करता या करती जो करामत अली ने किया। अभी हम अपने हिसाब से उसे स्त्रीलिंग या पुल्लिंग में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि यदि हम किसी भी प्राणी को पालते हैं तो यह हमारी जिम्मेदारी होती है कि हम उसका पूरी तरह से ख्याल रखें। प्राणी मात्र पर दया और उसकी देखरेख की जवाबदारी को हमें अच्छी तरह निभाना चाहिए। उसके खाने पीने रहने की जवाबदारी भी हमें रखनी चाहिए। मेरे सामने भी यदि करामत अली जैसी आर्थिक परेशानी आती तो मैं भी उस प्राणी को किसी के भी हाथों न बेचते हुए किसी गौशाला में दाखिल कराती, जिससे वह पशु या प्राणी अपना बाकी का जीवन अच्छी तरह से गुजार सके। तो ये हमारी अभिव्यक्ति या अपना स्वमत है। नेक्स्ट देखिए, भाषा बिंदु जो है व्याकरण का भाग, उन्हें विराम चिन्हों के साथ जो वाक्य पुनः लिखिए, वह मैंने दस जो वाक्य दिए हैं उन्हें विराम चिन्हों के साथ यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप इसे कर सकते हैं। व्याकरण के लिए मैं और भी जो वीडियोस बनाऊंगी तो उसमें आपको व्याकरण अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके दूंगी। तो अभी आप इसमें जो मैंने भाषा बिंदु के बारे में जो वाक्य दिए हैं उन्हें आप कर लीजिए।